नमस्कार दोस्तों, मैं विकास मल्होत्रा स्वागत करता हूं आपका Lal Kitab Astro Centre channel पर। दोस्तों, आज के इस प्रतिस्पर्धा के समय में सरकारी नौकरी तो दूर, कई नौजवानों को अच्छी खासी योग्यता होने के बाद प्राइवेट नौकरी मिलना भी बहुत कठिन सा प्रतीत होता है। अब manchahi naukri के लिए लोग बहुत सारे उपाय करते हैं। आज के इस वीडियो में अगर आप अपनी manchahi naukri चाहते हैं तो कुछ ऐसे सरल उपाय आपके साथ शेयर कर रहा हूं। ये उपाय करने के बाद आपकी नौकरी पाने की इच्छा जरूर पूरी होगी, लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, सिर्फ उपायों से काम नहीं बनता, आपको अपनी तरफ से मेहनत पूरी करनी होगी। जो आपकी किस्मत में निन्यानवे पे जाकर काम अटक रहा है वो इन उपायों से पूरा हो सकता है। अगर आप ये सोचेंगे कि मैं घर बैठा रहूं या बैठी रहूं और उसके बाद मुझे अपने आप नौकरी मिल जाए, ऐसा नहीं होगा। आपको नौकरी के लिए पूरी मेहनत अपनी तरफ से करनी पड़ेगी। ये उपाय आपके नौकरी मिलने के चांसेस को बढ़ा देंगे। इस वीडियो में मैं आपके साथ ये भी बात करूंगा कि अगर आप नौकरी में हैं और आप नौकरी बदलना चाहते हैं या नौकरी में आपकी प्रमोशन नहीं हो पा रही, तो क्या उपाय आप ऐसे करें जिससे वो प्रमोशन होने के चांसेस आपके बढ़ जाएं। लाल किताब के जो उपाय हैं अगर सही से किए जाएं तो वो बहुत इफेक्टिव साबित होते हैं और आपकी मनोकामना पूरी हो सकती है। ज़रूरत है आप अपनी तरफ से मेहनत करते रहें, साथ में ये उपाय करें, आपका काम ज़रूर बनेगा। इससे पहले कि मैं आपके साथ उपाय शेयर करूं, आपसे निवेदन है, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को पुश करना ना भूलें ताकि समय पर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आती रहे। किसी भी तरह के ज्योतिषीय परामर्श के लिए आप हमारी वेबसाइट्स पर विजिट करके अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। वेबसाइट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब सबसे पहले बात करता हूं नौकरी के लिए। नौकरी के लिए ज़रूरत पड़ती है आपका सूर्य बहुत अच्छा हो, और खासकर तब जब सरकारी नौकरी आप चाह रहे हैं। सरकारी नौकरी में पब्लिक सेक्टर भी इंक्लूड हो जाते हैं, तो किसी भी तरह के पब्लिक सेक्टर बैंक में या इंश्योरेंस कंपनी में आप अगर जॉब चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने सूर्य को अच्छा करना पड़ेगा। सूर्य की डायरेक्शन होती है ईस्ट। तो आप सबसे पहले तो जहां पर भी आप रहते हैं, जिस घर में आप रहते हैं, चाहे वो एक कमरे का घर है चाहे दस कमरे का घर है, ईस्ट डायरेक्शन को सबसे पहले आप कोशिश करिए उसको साफ रखें। दूसरी चीज, ईस्ट डायरेक्शन में उगते हुए सूर्य की कोई फोटो लगा सकते हैं, या आप कॉपर का एक सूर्य ईस्ट डायरेक्शन में ईस्ट दीवार पर लगा सकते हैं। इससे नौकरी मिलने के जो चांसेस है, खासकर सरकारी नौकरी मिलने के चांसेस आपके बढ़ जाएंगे।
अब इसके साथ साथ ही संडे वाले दिन एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा आटा ले लीजिए, चीनी ले लीजिए, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। चीनी नहीं है तो गुड़ ले लीजिएगा, खांड ले लीजिएगा और उसको भूरी चींटियों को ज़रूर डालें। आप ये भी कर सकते हैं, अगर आपके पास, आपके घर के आसपास सतनाजा मिल जाता है तो सतनाजा पिसवा लीजिए। सतनाजा होता है सात अनाज का मिक्सचर, बहुत आसानी से किसी भी पंसारी की दुकान पर मिल जाता है। सतनाजा ले लीजिए, सतनाजा में थोड़ी सी चीनी मिक्स कर लीजिए और उसको फिर कहीं पर ऐसी जगह पर जहां भूरी चींटियां मिलती हैं आप वहां ये डाल दीजिए। जब चींटियां उसको खाएंगी आपको वो दुआ देंगी और उससे आपका सूर्य भी अच्छा होगा और आपके चांसेस जो हैं गवर्नमेंट नौकरी के खासकर बढ़ जाएंगे। दूसरी चीज़ ये ध्यान रखिएगा, शनिदेव का भी बहुत बड़ा रोल होता है किसी भी तरह की नौकरी लगने में। तो इसके लिए बहुत आसान सा एक लाल किताब का उपाय आपके साथ शेयर कर रहा हूं। शनिवार वाले दिन आप शनिदेव का मंत्र ओम शम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करें, कम से कम ग्यारह बार जाप करें। दूसरा, शनिवार के दिन कहीं पर भी कोई साइट पर मजदूर काम कर रहे हैं तो आप मजदूरों को या तो खाना खिला सकते हैं या दूध से बना कोई पदार्थ दे सकते हैं या कुछ और चीज, मतलब बेसिकली आपको उन मजदूरों की सेवा करनी है। कुछ भी आप उनको देते हैं, अगर मजदूर खुश होंगे तो शनिदेव का आशीर्वाद भी आपको मिलेगा। क्योंकि आप अगर देखें काल पुरुष कुंडली के हिसाब से खाना नंबर दस के स्वामी शनिदेव हैं, तो शनिदेव को प्रसन्न किए बगैर आप चाहे सरकारी नौकरी चाहते हैं चाहे प्राइवेट नौकरी चाहते हैं, आपकी कामना पूरी नहीं होगी। और इवन अगर आप प्रमोशन भी चाहते हैं तो ये उपाय जरूर आजमा कर देखिए, आपको बहुत मदद मिलेगी। और स्पेसिफिक अगर आपकी कोई प्रॉब्लम चल रही है तो उसके लिए तो सबसे अच्छा यही रहता है कि आप अपनी जन्म पत्रिका के हिसाब से कंसल्टेशन लें, ताकि आपकी जन्म पत्रिका में ग्रहों के कॉम्बिनेशन को देखकर आपको उपाय सलाह दी जा सके कि कौन से उपाय आपको करने चाहिए। अब नौकरी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है इंटरव्यू। अब आप चाहे सरकारी नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं या प्राइवेट नौकरी के लिए इंटरव्यू दे रहे, देने जा रहे हैं, या इवन आप घर से ही अगर इंटरव्यू दे रहे हैं, कई जगह वर्क फ्रॉम होम का कॉन्सेप्ट भी चल रहा है तो इंटरव्यू भी घर पर हो रहा है, तो ध्यान रखिए अगर ऐसा हो सके तो जिस दिन आपका इंटरव्यू है, अगर आप बाहर देने जा रहे हैं तो गाय को गुड़ और रोटी जरूर खिलाएं, और अगर वो बुधवार का दिन है तो गाय को हरी घास खिलाकर आप जाएंगे तो चांसेस बढ़ जाएंगे। सपोज आप किसी केस में घर से ही इंटरव्यू दे रहे हैं तो कोशिश करिए इंटरव्यू के टाइम से पहले ये उपाय आप कर लें तो आपके इंटरव्यू में सफल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे।
अब बहुत से लोग हैं जो नौकरी में ऑलरेडी हैं, लेकिन वो अपनी प्रेजेंट नौकरी से बहुत ज़्यादा परेशान है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई बाधाएं आती रहती हैं। तो एक उपाय उसके लिए आपके साथ शेयर कर रहा हूं। सरसों के तेल का दीपक जला लीजिए। ये जो उपाय है आपको करना है शनिवार वाले दिन। सरसों के तेल का दीपक जला लें, उसमें दो लौंग डाल दीजिए और जो आपके इष्ट देव हैं आप उनका स्मरण करते हुए या आप जिनको आप मानते हैं उनका स्मरण करते हुए अपनी इन बाधाओं को दूर करने के लिए प्रार्थना करें। ये उपाय आपको लगातार 43 डेज करना है। 43 डेज करने के बाद आपको इस उपाय का असर दिख जाएगा। और अगर आपके घर के आसपास कोई कुआं है जो अभी चलता है, जहां से पानी निकाला जाता है, उसमें थोड़ा सा दूध डाल देंगे आप तो आप देखेंगे कि आपके जॉब की तो प्रॉब्लम्स दूर होंगी होंगी, आपके धन आने के जो चांसेस हैं वो भी बढ़ जाएंगे। अब बहुत से लोग हैं जो प्रमोशन के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो उसके लिए एक उपाय आपके साथ बात कर रहा हूं। एक सफ़ेद कपड़ा, कॉटन का सूती कपड़ा लेना है आपने, उसमें थोड़े से काले चावल डाल लें, उन दोनों को इकट्ठा बांधकर माँ काली के मंदिर में जाएं शनिवार वाले दिन। माँ काली से प्रार्थना करें कि आपकी प्रमोशन हो जाए और वो चावल और वो जो पूरा आप लेके गए थे एक सफ़ेद कपड़े के साथ, आप वहीं छोड़कर आ जाएं। ये उपाय आप कम से कम नौ शनिवार करें तो आपकी मनोकामना ज़रूरी पूरी ज़रूर पूरी होगी। और अगर नौकरी से परेशानी जा ही नहीं रही, आपको नौकरी में बॉस से बहुत ज़्यादा परेशानी है या फेलो कुलीग से बहुत ज़्यादा परेशानी है और आप किसी तरह से घुट घुट कर जिए चले जा रहे हैं, वो नौकरी करे चले जा रहे हैं, तो एक उपाय आपके साथ बात कर रहा हूं, आप इस उपाय को आजमा कर देखें। 43 डेज लगातार तीन केले रोज मंदिर में दे दीजिए। मंदिर में भी दे सकते हैं, अगर किसी केस में आपके लिए मंदिर में देना संभव नहीं है तो गरीब व्यक्तियों को भी अगर आप दे देते हैं, लेकिन करना 43 डेज लगातार है। आप किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं, आप संडे से चाहें तो संडे से शुरू कर सकते हैं। बस एक बात ध्यान रखिएगा, चतुर्थी, नवमी और चौदस ना हो उस दिन से उपाय आप कर लें। और खासकर ये बड़े-बड़े उपाय तो बहुत ध्यान रखा करें कि इन दिनों पर शुरू ना किए जाएं। दोस्तों, आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर दें, बेल बटन को पुश करना ना भूलें ताकि समय पर वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए और आप जो उपाय आपके बनते हैं आप वो कर लें। धन्यवाद दोस्तों।